नमस्कार किसान भाइयों, आपका मेरे चैनल किसान में स्वागत है। तो किसान भैया, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इस सफेदे प्लांट में जो फंगस क्यों लगता है और इसके पीछे क्या कारण है और हम जो कौन सी दवाई डालें ताकि हमारी जो जो सफेदे प्लांट में फंगस लगी है वो दूर हो जाए और हमारा जो प्लांट पहले जैसे जो है ग्रोथ करने लगे। तो उससे पहले किसान भैया, अगर आपको हमारी वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा जो शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलो किसान भाई, वीडियो को जो है स्टार्ट करते हैं। उससे पहले किसान भाई, मैं आपको हाइब्रिड क्वालिटी की जो है सफेदे प्लांट दिखा देता हूँ। तो किसान भाई, जैसा होगा वीडियो में दिख रहा होगा, ये आपको जितने प्लांट दिख रहे होंगे ये टोटल जो है क्लोन पीसेस वैरायटी है और हाइब्रिड क्वालिटी प्लांट है। आप जो प्लांट की क्वालिटी देख सकते हैं, प्लांट देखने में काफ़ी जो बढ़िया लग रहे हैं। अगर किसान भाई आपको हमारे पास से हाइब्रिड क्वालिटी की जो है सफेदे प्लांट चाहिए तो आपको वो स्क्रीन के ऊपर एक नंबर शो रहा होगा, तो आप हमें संपर्क कर सकते हैं। आपको हमारे पास से जो हाइब्रिड क्वालिटी की जो है सफेदे प्लांट मिल जाएंगे और दूसरे से जो है दस गुना बढ़िया और पूरी गारंटी और प्योरिटी के साथ जो आपको हमारे पास सफेदे प्लांट मिल जाएंगे। और हम जो है सफेदे प्लांट में जो किसी प्रकार का जो कोई मिलावट नहीं करते, आप जो वैरायटी मांगेंगे आपको जो वही वैरायटी जो है मिलेगी। बाकी किसान भाई आप हमारे प्लांट क्वालिटी देख सकते हैं, काफ़ी जो बढ़िया प्लांट है और दूसरे से आपको जो है बढ़िया लगेंगे प्लांट और अलग लगेंगे और देखने में काफ़ी जो है बढ़िया लगेंगे। तो किसान भाई आपको हमारे पास जो है क्लोन पीतीस वैरायटी दो सौ अठासी, चार सौ पाँच और बी सत्तर, जो मैंने आपको ये चार वैरायटी बताई है, ये पंजाब की सबसे बेस्ट वैरायटी है और इनको जो है आजकल काफ़ी जो है ज़्यादा जो है खेतों में लगाया जाता है। और इन्हीं जो है चार वैरायटी की जो है आपको आजकल जो है लगे दिख जाएंगे खेत में। और जिनका मार्केट रेट है काफ़ी बढ़िया मार्केट रेट है और पर प्लांट जो है बारह सौ रुपये जो है क्विंटल जाता है। मार्केट रेट काफ़ी बढ़िया है, हाइट के मामले में, वेट के मामले में प्लांट काफ़ी बढ़िया है। अगर मैं हाइट की बात करूं तो हाइट जो है इसकी तकरीबन जो है सत्तर से पचहत्तर फुट आपको देखने को मिल जाएगी। और मैं वेट की बात करूं तो तीन से साढ़े तीन कुंटल जो है आपको पाँच से साढ़े पाँच साल में आपको जो है देखने को मिल जाएगी। अगर आप जो प्लांट की सही तरीके से देखभाल करते हैं, उसमें जो है समय समय पर पानी लगवाते हैं, उनकी बाई करवाते हैं, गुडाई करवाते हैं, तो आपको जो इतना वेट जो है निकाल के देगा। तो बाकी किसान भी आप प्लांट दे सकते हैं। तो किसान भी अब मैं आपको बताता हूँ कि सफेदे प्लांट में फंगस क्यों लगता है और फंगस लगने के पीछे का क्या कारण है। तो किसान भाई फंगस लगने का जो है मेन रीज़न जो है, बहुत सारे किसान भाई ज़्यादा बड़े प्लांट की हाइट के लालच में जो है देसी प्लांट को जो है ले लेते हैं और बाद में जो है उनको अपने खेतों में लगा लेते हैं। तो किसान भाई मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो देसी प्लांट होता है, मैंने आपको कई वीडियो में बताया, पहले उनको लिफाफे में तैयार किया जाता है, फिर उनको जो है ट्रे में शिफ्ट कर दिया जाता है। तो किसान भाई जो उनकी मिट्टी उसमें जो इस्तेमाल की जाती है वो जो है कोकोपीट नाम की मिट्टी होती है। हम जो मिट्टी इस्तेमाल करते हैं वो वर्मीकुलाइट मिट्टी होती है, काफ़ी बढ़िया जो मिट्टी होती है। और जो कोकोपीट मिट्टी होती है, क्या होता है कि जब आप अपने खेतों में जो है बड़े जो है देसी प्लांट लगा लेते हैं तो उसमें आपको कई प्रकार की जो बीमारियां देखने को मिल जाएगी, फंगस लग जाएगी और दीमक लग जाएगा और बहुत सारी जो उसमें जो बीमारियां लगने जो है शुरू हो जाती है। फिर उसके कारण जो आपके सफेदे प्लांट सूख जाएंगे और बाद में आपको जो काफ़ी ज़्यादा जो है मुश्किलों का जो सामना करना पड़ जाता है। और किसान भाई मेन रीज़न जो है एक और भी है, जो बरसात के मौसम में जो सफेदी प्लांट में फंगस लगती है, जैसे ज़्यादा पानी अगर आपके खेतों में लग जाता है, पानी निकलने का अगर आपके खेत में जो साधन नहीं है, पानी आपके खेत में जो जमा रह जाते हैं तो उस वजह से क्या होता है, पानी खड़ा रहने की वजह से दो से तीन दिन में आपके जो प्लांट में फंगस लगनी जो है शुरू हो जाती है। वो तो किसान भाई जो कॉमन बात हो गई है कि पानी लगने की वजह से सफेदे प्लांट में जो है फंगस लग जाती है। तो अगर आप देसी प्लांट लेते तो फंगस जो है आपके प्लांट में लगेगा, नहीं तो और कोई बीमारी आपके जो प्लांट में लग जाएगी। तो किसान भी आप जो है देसी प्लांट को अवॉइड करें और हो सके तो अपने खेत में ज़्यादा से ज़्यादा जो है हाइब्रिड क्वालिटी के जो सफेदे प्लांट लगाएँ, क्योंकि जो वो प्लांट होते हैं डिजीज़ फ्री प्लांट होते हैं, काफ़ी बढ़िया ग्रोथ करते हैं, वेट हाइट जो है सब कुछ जो प्लांट का आपको बढ़िया जो है देखने को मिल जाएगा और बाकी जो है सब तरीके से प्लांट जो है काफ़ी बढ़िया रहता है। तो किसान भी एक जो है बरसात के मौसम में जो है उसमें फंगस लगती है और एक ठंड के मौसम में। अगर आप किसान भी बरसात के मौसम में अगर आप पानी का जब आप निकालने का बढ़िया साधन है, जैसे अगर आपके खेत में से पानी जमा हो जाता है तो आप उसको जो है निकाल दीजिएगा तो फिर जो है फंगस नहीं लगता है। तो अगर फंगस लग भी जाती है तो एक साफ नाम की दवाई आती है, साफ के नाम पे, उसमें जो है क्या होता है कार्बन डीजल प्लस एम पैंतालीस होता है, दोनों का जो है मिश्रण होता है। अगर आप उनको जो अपने खेत में डालेंगे तो प्लांट की जो काफ़ी बढ़िया ग्रोथ होगी, प्लांट में जो फंगस लगी होगी वो दूर हो जाएगी और आपके जो प्लांट पहले जैसा जो है ग्रोथ करने लगेगा, काफ़ी प्लांट बढ़िया रहेगा, वेट हाइट जो है सब कुछ आपको जो है बढ़िया निकाल के देगा, तो आपको किसी प्रकार का जो है कोई परेशानी जो है नहीं होगा। तो किसान भी प्लांट में जो फंगस जो है ठंड के महीने में भी लगता है, अगर प्लांट में जैसे ज़्यादा धुंध पड़ती है उस वजह पानी पड़ने की वजह से आपके तभी जो प्लांट में फंगस लग जाती है, तो आप जो यही दवाई यूज़ कर सकते हैं, प्लांट की काफ़ी बढ़िया ग्रोथ होगी, फंगस जो लगी होगी वो दूर हो जाएगी और आपको जो प्लांट में किसी प्रकार का जो है आगे जाके कोई भी जो परेशानी देखने को नहीं मिलेगा। और ज़्यादा से ज़्यादा आप अपने खेतों में जो हाईब्रिड क्वालिटी जो है सफेदे प्लांट लगाएँ। तो किसान भी उम्मीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो से काफ़ी हेल्प मिलेगा, हेल्प मिली होगी और आपको पता लग गया होगा कि अगर सफेदे के प्लांट में जब फंगस लगी हो कैसे हम उसको दूर कर सकते हैं और सफेदे के प्लांट में जब फंगस क्यों लगती है, इसके पीछे का क्या कारण है। तो किसान भी आज की वीडियो में इतना ही। ये वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।